नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। उरी हमला किसे नहीं याद, और उसके बाद भारत द्वारा किए गए सर्जिकल स्ट्राइक की चर्चा तो दुनिया में आज भी होती है। लेकिन इन दोनों घटनाओं के बीच एक राज है जो अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने उजागर कर दिया। माइक पोम्पियो ने कहा कि 2019 में उनकी तत्कालीन भारतीय समकक्ष सुषमा स्वराज ने उन्हें बताया था कि सर्जिकल स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान परमाणु हमले की तैयारी कर रहा था। उन्होंने अपनी नई किताब नेवर गिव एन इंच: फाइटिंग फॉर द अमेरिका आई लव में इस बारे में बात करी है। इसमें उन्होंने कहा कि ये बात तब की है जब वो 27-28 फरवरी 2019 को अमेरिका उत्तर कोरियाई शिखर सम्मेलन के लिए हनोई में थे। इस दौरान उन्होंने और उनकी टीम ने इस संकट को टालने के लिए रात भर नई दिल्ली और इस्लामाबाद दोनों के साथ काम किया था।
Border Security Force has put all its units along the international border on high alert in the wake of the surgical strikes by India on terror launch pads across the line of control on Wednesday night.
पोम्पियो ने कहा कि उन्हें नहीं लगता कि दुनिया को इस बात के बारे में जानकारी है कि भारत Pakistan बदला लेने में परमाणु विस्फोट के कितने करीब थे। उन्होंने कहा, मैं हनोई में उस रात को कभी नहीं भूल सकता हूं जब भारत और पाकिस्तान के बीच दशकों से चले आ रहे सीमा विवाद को लेकर दोनों देशों ने एक दूसरे को धमकी देना शुरू कर दिया था।
BSF has restricted all civilian movement along borders with Pakistan and has also informed the center to local administration for the evacuation of people border villages to safer locations.
पोम्पियो ने अपनी किताब में फरवरी 2019 को उस आतंकी घटना का जिक्र किया है जिसमें 40 भारतीय जवान शहीद हो गए थे।
Even the schools in the border belt were ordered to be closed following the escalation of tensions along the line of control in Jammu and Kashmir Wednesday.
इसकी जवाबी कार्रवाई में भारत ने बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक करी थी।
The BSF headquarters in New Delhi has issued orders to all its units along the border in Jammu, Punjab, Rajasthan and
उन्होंने बताया कि हनोई में सुषमा स्वराज ने उनके सामने इस बात की आशंका जताई थी कि पाकिस्तान सर्जिकल स्ट्राइक का बदला लेने के लिए परमाणु हमले की योजना बना रहा था। पोम्पियो ने बताया कि इसके बाद उन्होंने तत्कालीन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन के साथ बात करी और पाकिस्तान सेना के प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। हालांकि बाजवा ने परमाणु हमले जैसी किसी भी योजना से इनकार कर दिया था। पोम्पियो ने बताया कि इसके बाद उन्होंने और उनकी टीम ने भारत और पाकिस्तान को समझाया कि दोनों में से कोई भी परमाणु हमले की योजना नहीं बना रहा है। तो ये थी माइक पोम्पियो के दावे से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट सेक्शन पर बताइए। बाकी देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।